वाहिगुरु जी का घालसा वाहिगुरु जी की फते कुछ सम्मा संगत नू तारन पिच्छो बाबानान सिंग जी ने होण सुलखन सिंग नू ना लैके चांग जानले त्यारी कर ले ते बाबानान सिंग जी रात नू टाई वजे मंग्याने स्टेशन गड़ी तो जा उत्रे स्टेशन तो बाहर निकल के एक टांगा लैके पिंड बागा नू चल पए पिंड तो बाहर टांगा रोक के सुलखन सिंग नू हुकम कीता पई इत्ते एक उत्तम चंद रहन्दा है उ उकम अनुसार तो पया जदो पिंड जा वड़ेया ता एक पुर्ष मिलेया जेडा की खूत इशनान करन ले जा रहा सी उसनों पुछिया पई एत्ते एक उत्तम चंद जी रहन्देहन उनादा कर किते है उस पुरुष ने नाल जाके कार दस्या सुलखन सिंग ने आवाज मा आप जीनू बाबा नान सिंग जी ने याद कीता है ए सुनके उत्तम चंद जी चादर दी बुकल मार सुलखन सिंग जी नाल तोर पई जदो दो में प्रेमी बाबा नान सिंग जी दे पास पहुंचे ता हजूर बाबा नान सिंग जी समाधी स्थेत सी सातनाम दी आवाज दिती आवाज सुन के बाबा नान सिंग जी समाधी उस्थान होए ता दोना प्रेमिया ने मत्था टेक किया बाबानान सिंग जी ने मेहर परिदृष्टी नाल तक क्या ते फुर्माया उत्तम चांद सुत्तेनु जगा के दात देती है इसनो संभाल के रखी अगो उत्तम चांद ने पूर्ण सतकारनल मत्था टेक के बेंती कीती बाबा जी जिवें सुत्तेनु जगा के किरपा कीती है दात बक्षी है, इसे तरह ही संभाल शक्ती वी आप जी ने ही बक्षनी है। तेव जी ने चरण पाए सी इत्थे पहुंचन तक दन वी चड़ आया इत्थे एक सुरोवर है बाबा नान सिंग जी आप वी इशनान लेई त्यार हो गए ते नाल ही एना दोहा प्रेमिया नू इशनान लेई हुकम कीता आग्या अनुसार एना ने वी बाबा नान सिंग जी दे नाल ही सुरोवर विच इशनान कीता इशनान कार देया बाबा नान सिंग जी ने उत्तम चंद दे मू ते पंच छिटे जल दे मारे ते फुर्माया अज तो तेन्नू उत्तम चंद तो उत्तम सिंग बना दता इस बचन अते अम्रत दे छिटिया ने उत्तम चंद दे कपा करता रहा वाहिगुरु जी का खाल सा वाहिगुरु जी की फते